ही दोस्तों यह काणफलोर है उसमें थोड़ा पानी डाल दी डालके गरम गरम तेल जो एक मरतबा यूज़ कर चुके हम चिकन फ्राइब करें जो भी फ्राइब डाल देंगे काणफलोर में थोड़ा पानी मिलाके वह तेल जो ही रिफ्रेश हो जाएगा दूसे बार इस्तमाल के लिए हो जाएगा और उस देल के अंदर जो मड़ी बगरा है सब निकल जाएगा थैंक यू वेरी मच